हेलो दोस्तों, हमारे चैनल Cricketic Mind में आप सभी का स्वागत है। भारत ने इंग्लैंड को तीन मैचों की एक दिवसीय श्रृंखला में सात रनों से हरा दिया है। पहले बल्लेबाजी करते हुए भारत तीन सौ उनतीस रनों पर सिमट गई, लेकिन फिर बल्लेबाजी करने आए इंग्लैंड की टीम की शुरुआत अच्छी नहीं रही और Bhuvneshwar Kumar ने दोनों सलामी बल्लेबाजों को जल्दी आउट कर दिया। उसके बाद इंग्लैंड का कोई बैट्समैन टिक नहीं पाया। इंग्लैंड के दो सौ सत्तावन रनों पर आठ विकेट गिर चुके थे, लेकिन बल्लेबाजी कर रहे इंग्लैंड के ऑलराउंडर Sam Curran ने बहुत अच्छी बैटिंग की। वो मैच को अंत तक ले गए और लगभग इंग्लैंड को मैच जीतने की स्थिति में लाकर खड़ा कर दिया था। Shardul Thakur के स्पेल के अंतिम ओवर उन्होंने 18 रन मारकर पूरा मैच बदल दिया, लेकिन हार्दिक पंड्या ने उनचासवें ओवर मात्र पांच रन दिए और दो कैच भी छूटे। अंतिम ओवर में नटराजन ने भी अच्छी गेंदबाजी की और भारत यह मैच जीत गया। Sam Curran की बैटिंग देखकर सभी को एम एस धोनी की याद आ गई। उन्होंने भी मैच को अंतिम ओवरों तक ले जाकर भारत को कई मैच जितवाए हैं। बता दें कि सेम धोनी की कप्तानी में सीएसके के लिए खेले हैं और उन्होंने उनसे बहुत कुछ सीखा भी है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करें। दोस्तों, ऐसे क्रिकेट से रिलेटेड खबरों के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।